राधे राधे आशा करती हूँ कि आप सबी लोग खुश होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे आज मैं आपनों को बताने जा रही हूँ पित प्रक्ष में स्राथ क्यों किया जाता है और पित प्रक्ष की कथाएं आपनों को सुनाने जा रही हूँ श्राद का अर्थ होता है शद्धा पुर्वक अपने पित्रों को प्रसंद करने से है सनातन मानिता के अनुसार जो परिजन अपना देह त्याक कर चले गए हैं उनकी आत्मा की त्रप्त के लिए सची स्रिधा के साथ जो तरपन किया जाता है उसे श्राद कहते हैं ऐसी मानिता है कि मृत्र के देपता यम्राज श्राद पक्ष में जीव को मुप्त कर देते हैं ताकि वे स्वजनों के हां जाकर तरपन गरहन कर सकें पित्र पक्ष में पित्रों को यह आशा रहती है कि हमारे पुत्र पौत्र आदी हमें अनजल से संतुष्ट करेंगे यही आशा लेकर वे प्रिथवी लोग पर आते हैं लेकिन जो लोग पित्र है ही कहां यह मानकर उचित तिथी पर जल वा शाक से विसाध नहीं करते हैं उनके पितर दुखीव निराश होकर शाप देकर अपने लोग वापिस लोट जाते हैं और बाद होकर शाध ना करने वाले अपने सगे संबंधियों का रक्त चूसने लगते हैं फिर इस अविशप्त परिवार को जीवन भर कष्ट ही कष्ट जेलना पड़ता है और मरने के बा पुकी पुर्णिमा से आरंभ हो करके आशिन मास के अमावस तक चलता है भादपद पुर्णिमा को उनहीं का स्राध क्या लाता है जिसन का निधन वर्ष के किसी भी पुर्णिमा को हुआ हो सास्रों में कहा गया है कि साल के किसी भी पक्ष में जिस तिथी को परिजन का दिह हांतवा हो उनका उसी तिथी को करना चाहिए आइगे आपनों को कथा उनाने जा रही हूं आप लों को पौराणि कथा सुनाने जा रही हूं कित्रबक्ष की कथा आज मैं आपको करmoi जा जिसका वर्णन गरूर पुरान में किया गया है इस कथा को आवस्य सुनें जिससे कि आपको बहुत सारी चीजों का ज्ञान होगा एक बार भगवान श्री कृष्ण से पक्थी राज गरूर ने पूछा हे प्रभू प्रिधिवी पर लोग अपने मृत्य पित्रों का श्राद क देखा भी है भवान श्री कृष्ण ने कहा हे गरूर तुम्हारी संका का निवारन करने के लिए मैं देवी सीता के साथ हुई घटना को सुनाता हूं सीता जी ने पुष्कर तिर्थ में अपने ससुर आदी तिन पित्रों को स्रादमे निमंत्रित ब्रामनों के सरीर में करने गये थे साथ में माता सीता भी थी बाद में शीराम को यह पता चला कि उनके पिता उनके वियोग में सरीर त्याग चुके हैं जंगल जंगल घूमते सीता जी के साथ श्रीराम ने पुषकर तिर्थ की यात्रा की, जब वो श्राद का अवसर था ऐसे में पिता का श्राद पुषकर में हो इससे सिष्ट क्या हो सकता है तीर्थ में पहुँचकर उन्होंने स्राध की तैयारियां आरंब कर दी। भगवान शीराम ने स्वेमी विभिन शाक, फल एवं अन्य उचित खाद सामागरी एकत्र की। जानकी जी ने भोजन तैयार किया, उन्होंने एक पके हुए फल को सिध करके स्री राम जी के सामने उपस्थित किया, स्री राम जी ने रिश्यों और ब्रामनों को सम्मान सहित आमंत्रित किया, शाध कर्मे दिख्षित स्री राम की आग्यां से स्वेम दिख्षित होकर सीता ज जाद में आने वाले रिश्यों और ब्राह्मनों के प्रतिक्षा थी। उसमें सूर्य भगवान आगास मंडल के मद्ध पहुँच गए। और कुतब मुहुर्थ यानि दिन का आठमा मुहुर्थ अथ्वा दो पहर हो गई। श्री राम जी ने जिन रिश्यों को निमंत्रित किया था वे सभी आ गये थे। श्री राम जी ने सभी रिश्यों और ब्राह्मनों का स्वागत किया और आदर सत्यकार किया तता भोजन करने के लिए आगरह किया। रिश्यों और ब्राह्मनों को भोजन हेतु आसन गरहन करने क के बाद जानकी जी अन परोसने के लिए वहां आई उन्होंने कुछ भोजन बड़े भक्तिभाव से रिशियों के समक्ष उनके पत्तों के बनी थाली में परोसा वे ब्रामनों के बीच भी गई पर अचानक ही जानकी जी भोजन करते ब्रामनों और रिशियों के बीच से निकल और तुरंत वहां से दूर चली गई, सीता माता लताओं के मद्द छिप कर जा बैठी, यह क्रिया कलाप भगवां शीराम देख रहे थे, सीता जी के इस कृत से सीराम जी कुछ चकित हो गए, फिर उन्होंने विचार किया, ब्राह्मनों को बिना भोजन कराए, साधवी सीता ल अभी यह जानने का समय नहीं है, जानकी से इस बात को जानने से पहले मैं इन ब्राह्मनों को भोजन करा लूँ, फिर उन्होंसे बाद में बात करूँगा, ऐसा विचार कर सीराम जी ने स्वेम उन ब्राह्मनों को भोजन कराया, भोजन के बाद रिशियों को विदा करते सम स्री राम जी के मस्तिक्स में यह बात रह रह करके कौंध रही थी कि माता सीता ने ऐसा अप प्रत्यासित वे वात क्यों किया उन ब्राह्मनों के चले जाने पर स्री राम जी ने अपनी प्रियत्मा सीता जी से पूछा ब्रामनों को देखकर तुम लताओं की ओट में क्यूं छिप गई थी यह उचित नहीं जान पड़ा इससे रिशियों के भोजर में वेवधान हो सकता था वे कुपित भी हो सकते थे स्री राम जी बोले हे सीते तुम्हें तो ग्यात है कि रिशियों और ब्रामनों को पित्रों के प्रतीक माना जाता है ऐसे में तुमने ऐसा क्यों किया इसका कारण जानने की इच्छा है मुझे अभी लम बताओ स्री राम जी के वचन को सुनकर सीता जी ने मुझ नीचे करके सामने खड़ी हो गई और अपने नेत्रों से आसु भाती भोली हे नात मैंने यहां जिस प्रकार का आश्चर देखा उसे आप सुने इस श्राद में उपस्तित ब्रामनों की अगली पांद में मैंने दो महापुर्षों को देखा जो राजा से प्रतीत होते थे रिश्यों और ब्रामनों के बीच सदे, धजे, राजा, महराजा जैसे महापुर्षों को देखकर मैं अच्रेज में थी तभी मैंने आपके पिताशी के दर्शन भी किये वह भी सभी की तरह राजसी वस्त्र और आभूश्रों से शुशो भी थे आपके पिता को देखकर मैं बिना बताए एकांद में चली गई मुझे ना केवल लज्जा का बोध हुआ वरन मेरे विचार में कुछ और भी आया तभी मैंने निर्णे लिया हे प्रभू पेडों की छाया बलकल और म्रग चर्म धारन करके मैं अपने ससुर के समुख कैसे जा सकती थी मैं आपसे यह सत्य ही कह रही हूँ मैंने अपने हां से राजा को वा भोजन कैसे दे सकती थी जिसके दासों के भी दास वैसा भोजन नहीं करते मिठी और पत्तों आदि से वने पात्रों में उस अन्न को रखकर मैं उन्हें कैसे देती मैं तो वही हूँ जो पहले सभी प्रकार के आभूशों से शुशोवित रहती थी और आपके पितासरी मुझे वैसी इस्तिती में देख चुके हैं आज मैं इस अवस्था में उनके सामने कैसे जाती इससे उनके मन का भी छोब होता मैं उनको छोब में कैसे देख सकती थी क्या ये कहीं से उचित होता इन सब कारणों से हुई लज्जा के कारण मैं वापिस हो गई और किसी की दर्ष्टि ना पड़े इस देख सघन लता में छुप गई गरूर जी बोले हे भगवन आपके इस कथा से मेरी संका का उचित निवारन हो गया कि स्राद में पित गरण साक्षात प्रगट होते हैं और वे श्राद का भोजन करने वाले ब्राहमनों में उपस्थित रहते हैं भवान विष्णों की जैँ हो माता लक्षमी की जैँ हो भवान से किष्ण की जैँ हो कमेंट बॉक्स में जैस या राम लिद्या चैनल को सब्सक्राइब कर दें बेल आइकन जरूर दबा दें जब आप लोग ऐसा करते हैं कमेंट्स भेजते हैं या बेल आइकन दबा देते हैं या लाइक कर देते हैं तो उससा हसा बढ़ता है कि कोई आप लोग मुझे सुन रहे हैं और यही एक तरीका होता है आप लोगों से जुड़ने का किर्पया लाइक जरूर कर दिजेगा आज मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूं भगवान शीराम अपनी पतनी सीता जी के साथ में पिता दसरत का शाद करने गया धाम पहुँचे शाद कर्म करने के लिए आवस्च्च सामागरी लाने के लिए भगवान राम अपने भाई लश्मन के साथ चले गए तक तक राजा दसरत की आत्मा ने पिंड की मांग कर दी फालगों नदी तट पर अकेले बैठी सीता जी अत्यंत असमंजस में पड़ गए माता सीता जी ने फालगों नदी गाय बटवरक्ष और केतकी के फूल को साक्षी मान कर पिंड दान कर दिया जब भगवान शी राम आये तो उन्हें पूरी कहानी सुनाई परन्तु भगवान राम को विश्वास नहीं हुआ जिन्हें साक्षी मान कर पिंड दान किया था उन सब को सामने लाया गया फालगों नदी गाय और केतकी के फूल जूट बोल दिया परन्तु अक्षेवट ने सत्यवादिता का परचे देते हुए माता की लाज रख ली इससे क्रोधित होकर माता सीता ने फालगों नदी को स्राब दे दिया कि तुम सदा सूखी रहोगी जबकि गाय को मैला खाने का जूटा खाने का स्राब दे दिया केतकी के फूल को पित्र पूजन में निशेद किया गया बट ब्रेक्ष पर प्रसन होकर के सीता जी ने उसे सदा दूसरों की छाया प्रदान करने के वो लंबी आयू का वरदान दिया फिर उन्होंने अपने ससूर दस्रत जी को मनी मन्प नाम करके उन्हें निमंतर दिया कि किर्पया आप आएं और बताएं अपने बुत्र राम जी को कि मैंने आपको पिंड दान किया है तब स्वेम दस्रत जी आये और धर्दी के नीचे से अपने दोनों हाथ को बाहर रिकाले वो आज भी पत्थर के रूप में दो हाथ चमीन से निकले हुए हैं उस इस्थान को विश्णूपत कहा जाता है स्वेम साक्षी बने दस्रत जी इहां माता सीता ने उन्हें पिंड दान किया है इस चीज को देख करके माता सीता को अत्यंत प्रसन हो करके आशिरवाद दिया वट व्रक्ष अभी भी तिर्थी आत्रियों को छाया प्रदान करता है आज भी फल्गू तट पर इस्थित सीता कुन में बालू का पिंड दान करने की क्रिया परंपरा संपन होती है जै माता दे राधे राधे जै श्री गया जी की हरी विष्णो जी की जै हो अब मैं आप लोगों को सुनाने जा रही हूँ पित्र पक्ष की पौराने कथा कहा जाता है कि जब महाभारत के युद में दानवीर करन का निधन हो गया और उनकी आत्मा स्वर्ग पहुंच गई तो उन्हें नियमित भोजन की वजाए खाने के लिए सोना और गहने दिये गए इस बात से निराश होकर करन की आत्मा ने इंद्र देव से इसका कारण पूछा तब इंद्र ने करन को बताया कि आपने अपने पूरे जीवन में सोने के आभुश्रों को दूसरों को दान किया लेकिन कभी भी अपने पूर्वजों को कुछ भी नहीं किया आपने कोई भी स्राध कर्म नहीं किये तब कणने ने उत्तर दिया कि वह अपने पूर्वजों के वारे में नहीं जानता है इस बात को सुनने के बाद भवान इंद्र ने उन्हें 15 दिनों की अवधि के लिए प्रिथवी पर वापस जाने की अनमत दी ताकि वह अपने पूर्वजों को भोजन दान कर सकें इसी 15 दिन की अवधि को पित्र पक्ष के रूप में जाना जाता है पित्र पक्ष का आरम होता है आशिन कृष्ण पक्ष से पित्र पक्ष का आरम हो जाता है और यह पित्र पक्ष 15 दिन के लिए होता है साल में एक बार आता है आसिन कृष्ण पक्ष के पेत्र पक्ष के नाम से जाना जाता है इन 15 दिनों में जो कि पुणिमा तिथी सारम होता है और अमावस तिथी पर इसका समापन होता है इन पंदा दिनों में पित्रों के हेतु स्नान, दान, स्राध, तरपन, पाटी पूजन इस तरह के सारे कारे पित्रों हेतु समर्पित यह 15 दिन का पक्ष होता है जिसे की आसिन कृष्ण पक्ष के नाम से जाना जाता है और प्रित्र पक्ष भी कहते हैं यहारम होगा 30 सितंबर 2030 से समापन होगा 14 अक्टूबर 2030 तक इस पूरे महिने में जितना जादा से जादा हो सकें पित्रों के निमीत आप अपने पित्रों के निमीत इस्दान, दान, श्राद, आधिकार करें तो वह बहुत ही अच्छा होता है कहते हैं कि पित्र पक्ष के समय में जिस भी योनि में पित्र होते हैं उनको छोड़ा जाता है कि जाओ अपने संतानों को जो आपके संतान हैं अपने संतानों को देखो उनको देखो घर में जाओ अपने घर को देखो तो प्रित्वी लोग पर आते हैं और अपने अपने परि परिवार के ये बच्चे हैं ये मेरी परिवार में संताने हैं और आशिरवाद देने आते हैं एक तरह से का जाए तो आशिरवाद देने के लिए इस पृत्वी लोग पर आते हैं अपने अपने घरों को जाते हैं और देखते हैं जिनके संताने दुखी होती हैं परेशान होत उनको भी सांती मिले, जिस योनी में है, उन्हें भी सांती की प्राप्ति हो, इसे तो जो भी उनके परिवार के लोग होते हैं, वहां उन्हें स्राद, पित्र में इसनान, दान, श्राद, यह सब कर्म किया जाता है और करना चाहिए। अब मैं दूसरी कहानी सुनाने जा रही हूँ, पित्रपक्ष की पौराने कथा, पौराने कथा के अनुसार जोगे तथा भोगे दो भाई थे, दोनों अलग अलग रहते थे, जोगे धनी था और भोगे निर्धन था, दोनों में परस पर बड़ा प्रेम था, जोगे की पत्नी को धन का अभिमान था, किन्तु भोगे की पत्नी बड़ी सरल हिरते थी, पित्रपक्ष आने पर जोगे की पत्नी ने उससे पित्रों का श्राथ करने के लिए कहा, तो जोगे इसे ब्यार्थ का कार समझ कर टालने की चेस्टा कंटनी लगा, किन्तु उसकी पत्नी समझती थी, कि ऐसा नहीं करेंगे तो लोग बाते बनाएंगे फिर उसे अपने मायके वालों को दावत पर बुलाने और अपनी शान दिखाने का यह उचित अवसर लगा अतावा बोली कि आप शायद मेरी परिशानी की वज़ा से ऐसा कह रहे हैं किन्तो इसमें मुझे कोई परिशानी नहीं होगी मैं भोगे की पत्नी को बुला लूँगी दोनों मिलकर सारा काम कर लेंगे फिर उसने जोगे को अपने पीहर नियोता देने के लिए भेज दिया दूसरे दिन उसके बुलाने पर भोगे की पत्नी सुबह सबेरे आकर काम में जुट गई उसने रसोये तयार किये अनेक पकवान बनाए फिर सभी काम निप्टा कर अपने घर आ गई आखिर उसे भी तो पित्रों का श्राध तरपन करना था इस अवसर पर न जोगे की पत्नी ने उसे रोका न वह रुकी सिग्र ही दो पहर हो गई पितर भूमी पर उतरे जोगे भोगे के पितर पहले जोगे के हां गए तो क्या देखते हैं कि उसके सस्राल वाले वहां भोजन पर चुटे हुए हैं निराशो करवे भोगे के हां आए वहां क्या था मात्र पितरों के नाम पर अग्यारी दे दी गई थी पितरों ने उसकी राख चाटी भूकेई नदी के तरपर जा पहुँचे थोड़ी देर में सारे पितर इकठा हो गए और अपने अपने यहां के शादों की बढ़ाई करने लगे जोगे भोगे के पितरों ने अपनी आप बीती सुनाई फिर वह सोचने लगे कि अगर भोगे समर्थ होता तो शाद उन्हें भूका ने रहना पड़ता मगर भोगे के घर में तो दो जून की रोटी भी खाने को नहीं थी यही सब सोचकर उन्हें भोगे पर दया आ गई अचानक वे नाच नाच कर गाने लगे भोगे के घर धन हो जाए सांज होने के होई भोगे के बच्चे को कुछ भी खाने को नहीं मिला था उन्होंने मां से कहा भूख लगी है तब उन्हें टालने की गरत से भोगी की पत्नी ने कहा कि जाओ आंगन में होधी ओंधी रखी है उसी जाकर खोल लो जो कुछ मिले बाट कर खा लेना बच्चे वहाँ पहुँचे तो क्या देखते हैं कि होंधी मोहरे से भड़ी पड़ी ह वे दोड़े दोड़े मां के पास पहुँचे और उसे सारी बात बताई आंगन में आकर भोगी की पत्नी ने यह सब कुछ देखा तो वह हैरान रह गई इस प्रकार भोगे भी धनी हो गया वगर धन पाकर वह घमंडी नहीं हुआ दूसरे साल का पित्र पक्ष आया स्राथ क दिन भोगे की पत्नी ने 56 प्रकार के बेंजन मनाए ब्रामनों को बुलाकर श्राथ किया भोजन कराया दच्छना दी जे जिठानी को सोने चांदी के बरतन में भोजन कराया इससे पितर बड़े प्रसन तथा त्रिप्त हुए जिस प्रकार जोगे भोगे के पितर प्रसन और अपने बच्चों को आशिरवाद दें जिससे कि उनके घर में पुत्र पौत्र धन धान भरा रहे पितर देव की जै हो कुल देवी की जै हो कुल देवता की जै हो इस्ट भगवान की जै हो आज मैं आप लों को कथा सुनाने जा रही हूं भगवान शिव की जितनी देर कथा सुनें उतनी देर तक हाथ में दाहिने हाथ में साबूत चावल और थोड़े फूल उसे जरूर रखें कथा पूर्ण होने के बाद में उसे भगवान संकर के उपर अर्पित कर दें एक साहुकार था जो भगवान शिव का अनन्य भक्त था उसके पास धन्य धान किसी भी चीज की कमी नहीं थी लेकिन उसके कोई संतान नहीं थी और वह इसी कामना को लेकर के रोज सिवजी के मंदे जाकर दीपक जलाता था सात्य भगवान संकर की बड़े भक्तिवाव पुर्वक पूजा करता था उसके इस भक्तिवाव को देखकर एक दिन माता पारवती ने सिवजी से कहा कि हे प्रभु यह साहुकार आपका अनने भक्त है इसको किसी भी बात का कष्ठ है तो आपको उसे अवसेदूर करना चाहिए शीवजी भोले पारवती इस साहुकार के पास पुत्र नहीं है यह इसी से दुखी रहता है माता पारवती कहती है कि हे इश्वर कृपा करके इसे पुत्र का वर्दान दे दीजे तब भोले नात ने कहा कि हे पारवती साहुकार के भाग में पुत्र का योग नहीं है ऐसे में अगर इसे पूत्र प्रावति का वर्दान मिल भी गया तो वह केबल 12 वर्ष की आयू तक ही जीवित रहेगा यह सुनने के बाद भी माता पारवति ने कहा कि हे प्रभु आपको इस साहुकार को पूत्र का वर्द देना ही होगा अनेता भक्त क्यूं आपकी सेवा पूजा करेंगे बड़े भक्ति भाव से यह साहुकार आपकी पूजा करता है इस उमीद से पूजा करता है कि इसके मनुकामना की पूर्दी होगी मा पार्वती बावा से कहती है कि किर्पया इसके भक्ति को देखते वे इसके मनुकामना की पूर्ति करें माता के बार-बार कहने से बोलेनात ने साहुकार को पुत्र का वर्दान दिया लेकिन साथ में यह भी कहा कि वह केवल 12 वर्ष तक ही जिवित रहेगा साहुकार यह सारी बाते सुन रहा था इसलिए उसे न तो खुसी हुई और नहीं दुख वह पहले की तरह बोलेनात की पूजा अर्चना करता रहा उधा से ठानी गर्व बती हुई और नवे महिने में उसे सुन्दर बालक की प्राप्ती हुई परिवार में खुब हर्स उल्लास मनाया गया लेकिन साहुकार पहले की ही तरह रहा उसे बालक की 12 वर्ष की आयू का जिक्र किसी से भी नहीं किया जब बालक की आयू 11 वर्ष की हो गई तो एक दिन साहुकार की सिठानी ने बालक के विवाह के लिए कहा तो साहुकार ने कहा कि वह अभी बालक को पढ़ने के लिए कासी भेजेगा इसके बाद उसने बालक के मामा जी को बलाया और कहा कि इसे कासी पढ़ने के लिए ले जाओ और रास्ते में जिस भी स्थान पर रुखना, वहाँ यग्य करना, ब्रामन को भोजन कराते हुए आगे बढ़ना, उन्होंने भी इसी तरह करते हुए जा रहे थे कि रास्ते में एक राजकुमारी का विवा था, जिससे उसका विवा होना तक वहाँ एक आख से काना था, उसक मन में आया कि क्यों ना इसे ही घोड़ी पर बिठा कर साधी के सारे कारे संपन करा लिए जाएं तो उन्होंने मामा से बात की और कहा कि इसके बदले में वह अथा धन देंगे वह राजी हो गए इसके बाद साहुकार का बेटा विवाह की वेदी पर बैठा और जब विवाह का कारे संपन हो गए तो जाने से पहले उसने राजकुमारी को चुनरी के पल्ले पर लिख कर दिया कि तेरा विवाह तो मेरे साथ हुआ लेकिन जिस राजकुमार के साथ भेजेंगे वह तो एक आख काना है इसके बाद वह अपने मामा के साथ कासी के लिए चला गया उधर आपस लोट गई उधर मामा और भांजे कासी पहुंच गया एक दिन जब मामा ने यग्य रचा रखा था और भांजा बहुत देर तक बाहर नहीं आया तो मामा ने अंदर जाकर देखा तो भांजा के प्रण निकल चुके थे वह बहुत परिसान हुए लेकिन सोचा कि अभी रोना पीटना मचाया तो ब्रामण चले जाएंगे यग्य का कार अधूरा रह जाएगा जब यह यग्य संपन हुआ तो मामा ने रोना पीटना शुरू किया उसी समश्री पारवती उधर से जा रहे थे माता पारवती ने शिवजी से पूचा है प्रभू यह कौन रो रहा ह तभी पता चलता है कि यह तो भोले नात के आशिरवा से जन्मा साहुकार का पुत्र है तब माता पारवती कहती है कि स्वामी इसे जीवित कर दें अन्य था रोते रोते इसके माता पिता के प्राण निकल जाएंगे तब भोले नात ने का कि हे पारवती इसकी आयू तो इतन उठा मामा भांजे दोनों ने इश्वर को धन्यवा दिया और अपने नगरी की ओर लोटे रास्ते में वही नगर पड़ा और राजकुमारी ने उन्हें पहचान लिया तब राजा ने राजकुमारी को साहुकार के बेटे के साथ बहुत सारे धन्धान के साथ विदा किया मामा ने आकर साहुकार के बेटे और बहु की आने का समाचा सुनाएं लेकिन वह नहीं माने तो मामा ने श्रफद पूर्वग कहा तब तो दोनों का विश्वास हो गया और दोनों अपने बेटे बहु का स्वागत किये उसी राज साहुकार को तिम्हारे पूजन से मैं प्र तोनलती होगि ओम्नमाश्षवाय इस प्रकार से यह सोंभार की कथा की समभाप्ती होती हैओ भवान शेव की कथा पॉएग अब भववम शंकर की इस्तुति करें कि जो भी इस्तुति आपको आती हो वही स्तुति करें नममामिश्मिशान इ coating जो इस्तुति मंतास को करें जो भी अपने भोग लगाया है जो भी भोग के लिए वहाँ पर प्रशाद स्वरूप रखे हैं आप फल है पंचाम्रित है और मेवा है सुखे मेवा भोवान संकर को भोग लगाया जाता है तो मेवा है जिन जिन चीजों का अपने भोग लगाया है उसे भोग लगाया है भोग लगाने के बाद में आरती पास्वेम भी गरहन करें। इस तरह से करने से भावान संकर का जो यह कथा है इसको सुनने का पून्द फलप्रत होता है वोगार ओपर कुछ नश नश जोfounder कि उसके ओपर कुछ नश दचना आवस्षि रख देंemment बात का जबरो धियान रखें यदि घर में पूजा करें तो पूजा इस्थान पर फोटो जो भी उस पर कुछ दच्छना चढ़ा दें और यह दि मंदीर में तो भी दच्छना मां रख दें चलते समय उस दच्छना को उठाकर के दान पात्र में डाल दें या कोई पूजारी पंडी जी हो मंदिर में तो पंडी जी को दे दें इस तरह से कुछ नो कुछ दान अवसे निकाले पूरी पूजा समाप्त होने के वाद में भवान संकर से छमा प्रारतना अवसे करें देखें हम सभी लोग मानव हैं इंसान हैं हमसे बहुत सारी गलतियां होती हैं और छोट अपने मनोकामना को बताएं कि हे इश्वर मेरा ये मनोकामना है इसकी पूर्थी करें जो भी आपकी मनोकामना उसे बोलें उसके बाद में छमा मांगे भगवान से कि मेरे पूजा करने में जो भी तोटी रह गई हो जो भी मुझसे गलती हो गई हो हे प्रभू हे करणारिध आप तो दया के सागर हो और मैं एक मनुस्य हूं मेरी उसकल्ति को अवस्य छमा करें इस तरह से विनीत भाव से भवान से छमा मांगें जितनी देर कथा सुनें उतनी देर तक हाथ में दाहिने हाथ में साबूत चावल और थोड़े फूल उसे जरूर रखें कथा पूंड होने के बाद में उसे भवान संकर के उपर अर्पित कर दें यह कारें अवस्य करें ओम नमा शिवाय इस मंद्र का जाप अवस्य करें शिवाले में खड़े हो चाहे घर में हो 108 बार जरूर पढ़ें रुद्राश का माला हो तो उसके उपर 108 बार जरूर पाठ करें ओम नमा शिव ये वीडियो कैसा लगा किरपया कमेंट बॉक्स में अवसाइए कमेंट बॉक्स में जैस ये राम लिद्य化ाइञन को सब्सक्राइब कर दो बेल आइकन जरू दबा दें जब आप लोग ऐसा करते हैं कमेंट्स भीजते हैं या बेल आइकन दबा देते हैं या लाइक कर देते हैं तो उससा हसा बढ़ता है कि कोई आप लोग मुझे सुन रहे हैं और यही एक तरीका होता है आप लोगों से जोड़ने का किर्प्या लाइक जरूर कर दिजेगा धन्यवाद